यू वाट्स आप गाइस कैसे आप सभी लोग वेट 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 फाइरिंग लगगी बड़ी तीचकी कैसे आप सभी लोग वेलकम बैक टू एनेदर गेम प्ले वीडियो तो गाइस आज हम लोग के लिए जा रहे हैं हाउस फिलिपर इस केम में हम लोग एक सफाई करमचारी नहीं यह थोड़ा जाद हो गया इस केम में गाइस हम लोग को एक पुराना घर खरीदना है दन उसे रेनोवेट करके नया करना है और उसे एक अच्छे प्राइस पे बेच के अमीर आदमी बनना है काफी जादा प्यारा सा गार्डन है और प्लाट भी मुझे काफी जादा अच्छा लग रहा है और अगर बात करें एरिया की तो काफी जादा बढ़िया सोसाइटी में है अपना घर हाँ एक तरीके से का जाए तो थोड़ी महेंगी जगा है यहाँ पर सब के घर काफी जदा बढ़िया से बने में है हमारा घर को छोटा नहीं लग रहा बाकी घरों के मुकाबले हाँ छोटा भी है और साथ के साथ को जादा ही गंदा है इतना गंदा नहीं देना चाहिए त्यार एटलीस इसको साफ करने में भी हिकड़ी बार हो जाएगी ठीक है आर अभी काम हम लोग स्टार्ट करते हैं तो यह मैंने ओपन करा घेट भाई क्या है यह लोग कितना इटे गौन फैक के घर में यह पका पडोसियों की हरकता यार बड़े बत्तमी जा सारा कूड़ा इनके घर में क्या मैं फैक सकता हूं मेरे पास इतना सारा कूड़ा है लेकिन हाँ शायद से वो पूरा डैमोलिश हो ज लेको उपर मकडियों के जाले लगे में है दिवार शीशा टूटा हूँ है दिवार पूरी सड रखी है देखने का भी नीमन कर रहा है मुझे और मैं वहां नहीं देखने वाला हूं क्योंकि मुझे मालूम है आप में बहुत से लोग शायद कुछ खाते पीते इस वीडियो अरे नाइस तो अभी हमें यार बहुत कुछ मेरा तो काम ही करनेगा नीमन कर रहा है इस घर में तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो जमीन पर गंद है ना इसको उठा लेते हैं तो यह हो गया क्लीन एंड यहां पर यार गैस स्टॉक बाई यह तो नया हैगा इसको मैंने हटा दिया है और यहां पर कुछ फाल तू डबे पड़े हैं कुछ फाल तू पुराने न्यूस पेपरस हैं इन सब को मैं हटा देता हूं यह वाला बॉक्स भी हटा दिया है बाकि यह बैड भी कौन सा साफ नहीं बैड शिट धुल के साफ हो जाएगे यार देखो इत बड़ा है एकदम बिकार तो खुला वह अच्छा लग रहा है लग तो रहे लिस्ट की ठीक है वाकि हां मेरे पास कुछ है कैसे साफ करने के लिए नहीं अभी मेरे पास कुछ भी है बाकि हां लैप्टोप में हमें कुछ वर्क आएगा यार देखो अबीन हमने घर तो ने इसका रेडियेटर चुरा लिया बड़ा गरीव एक्स मतलब बॉइफ्रेंड था इसका चलो ठीक एचा है कि इनका ब्रेक अब्रेकप हो गया है तो अभी इसका मेरे को मेल आया है हलो आई वुड लाइक तो हायर यूर कंपनी तो पुट मैं हाउस इन ओर आउर आउर आ गाउस और भी इसके घर पर जा रहे हैं लोग जिस लड़की का हमें मेल आया था इसके बॉइफ्रेंड ने जो इसका पुराना बोइफ्रेंड था उसने इसके घर पर आगे तोड़ी-फोडी बिन्दब पूरा तोड़ फोड़ो कर दिया उसका रेडियेटर चुरा के ले भाई बड़ा ही गरीब था बठा जो भी हो हम लोग इसके भी प्लॉट पर आ चुक है यह तो पड़ों से ही लग रही है अपने बगल वाला गरी तो है नहीं कुछ वैसा चुक है इसके उपर आगया ठीक है अम लोग यहां से बाहर नी जा सकते बढ़ा मैं सही एक्टम बं मैटर सोल्व कर देगी जब उसका बॉइफ्रेंड ट्रिप से आ जाएगा पता नहीं वो ट्रिप पे गई है उसका बॉइफ्रेंड ओके यहां पर तो ब्लड यह ब्लड है फिर को रैड नहीं हो सकता यार बड़ा ही बिकार था पूरा खून भून भी लगा हुआ थोड़ा हो सकता है बाकि यहां पर जितना भी गंद है सारह में हटाना शुरू करता हूं फाल्ति हुए काफी सारे चान है बहुत कोल्ड रिंग पर थे थे लोग चलो कोई नहीं इसको भी यहां से हटाए यह भी हटा हो वाई सब कुछ मैंने कर दिया है एक बार यह वाला रूम यह काफी ज्यादा गंदा हो रखा है तो यह होता है रेडियेटर जो कि हमें खरीद के यहां पर लगाना है वह चोर लेगा ना तो उसको भी करते हैं ठीक यह सारा कुछ सफाई करना है यह चेर्स को क्या मैं उठा के रख सकता हूं मेरे पास एक क्लीन ओ वाव तो मुझे मॉप हो रही है टेबल भी उसी से साफ हो रहा है यह तो बत्तमीजी है थोड़ी से ओके टाबलेट टू चूज वड़ी वांट तो स्पेंड दा न्यू स्किल पॉइंट तो हम लोग अपनी स्किल्स भी इसमें इंप्रूव कर सकते हैं काम करते करते मुझे परक्स में जाना है हां तो हम लोग फास्ट हैंड को अप्ग्रेट कर लेता है ताकि सफाई ओर जल्दी जल्दी हो पाए ठीक है यहां पर जो गन था इसे भी ठीक करा इधर भी काफी जदा गंद है टेबल पर काफी सब ब्लड लगा हुए पता नहीं ब्लड है फिर ब्लड ही लग रहा है और इनक सब कुछ साफ कर दिया उपर मकडी के जाले नहीं मकडी के जाले अपने उस वाले घर में इधर यह घर ठीक है फिर भी हां तो सब कुछ एकदम ओक है कितने छोटे-छोटे से एकदम सूइट हो मैंने मतलब ऐसे गुसे छोटा सा एक ड्रॉइंग हॉल चोटा सा बेडरूम और एक चोटा सा बातरूम और यहां पर चोटा सा किचन मतलब एक दूम काफी छोटा है पर प्यारा है हां तो हमने डर्ट जोए 85% क्लीन कर दिया वहां पर राइट साइड में हमें दिख रहे हैं कि हम लोगों ने कितना काम कितना प्रोग्रेस चोपना चल आ हो सब कुछ हम कारबेट पूरा घंदा पड़ा हुआ है तो डर्ट जो हमने पूरी क्लीन कर दिया है अब हमें वह डिवाइस माउंट करना है यहां पर रेडियेटर तो मुझे अपने टाप पे पहले स्टोर पे जाना है और उसके बाद यहां से परचेस करना है एक रेडियेटर तो यह र यह रहा एक बोल्ट मैंने इदर लगा दिया एक और बोल्ट लगा दिया और उपर से स्क्रिव कर दिया लेट्स को अभी एकदम हो चुका है अपना काम कंप्लीट पस इतनी सी जॉप थी ठीक नहीं रुक जाओ यार देखो हमारी प्रफेशनल कंपनी है हम लोग काम एकदम तो चाहित तरीके से सेंटर में रख देते थोड़ा गुड़ लुकिंग कर देते हैं अर घर को जादा पीछे तक है अगर बंदे भार जाना होगा तो उसमें अटके गए तो सोफे को थोड़ा सा आगे लगा जाते है उसके खाने खाने का टेबल भी यहां पर गिरा रख है तो उसको हम लोग यहां पर भी सई सेट कर देते हैं यह वाली चेर है इसको भी मैं एकदम प्रॉपर इसको लगा देता हूं ठीक है यहां पर यह भी गिरा पड़ा है तेख रहे हो वाई कितने ज्यादा तमीज में काम हो है सारा इसको अब कितना अच्छा लग रहा है अग क्या है यह कराब है यह बंदी नहीं हो रहा है हाँ ठीक है गाइस अभी देख लो एकदम सुईट हो मना दे बाई दो मिनट के अंदर चलो अपना काम अभी हो चुक है अब हम लोग चलते हैं अपने घर पे वापिस यह साइड मिशन है ताकि हम लोग पैसे कमा पाएं ओके काइस तो यह हम लोग अपने घर पे वापिस आ चुके हैं और सफाई करने के लिए मेरे पास यह जाडू आ चुकी है अभी जल्दी से हम लोग अंदर चलते हैं और जितना भी गंद मचा पड़ायना है यह वह सारा का सारा मुझे साफ करना है सबसे चादा गंदी तो मुझ साफ रहा को इसको दो भाई पूरा फूरा पानी का दो उचलते ऐन रख शीक न दुसरा पेंट करेंगे यहां पर दूसरी टाई बेन चलता पानी चाएगा फ्राऊ हो जाएगा तो यहां पर कमरे की मेरे को यार देखो यह पता मैक्स साफ हो रखे क्या मैं यहां पर एक दूसरी जमीन लगा सकता हूं वुड का ही लगाएंगे मेरे को एक बार ही नहीं स्टोर पर जाना पड़ेगा क्योंकि यह अपना घर है यहां पर हम लोग थोड़ा महंगा काम करने वाले हैं तो राइट वूड बनाते हैं इसको यह थोड़ा रहेगा तो मुझे कुछ इस तरीके से यांपर लगाना है अगर मैं लोच पूरा एरिया भी स्लैक कर सकते हैं यानि के अगर मुझे इससे लगाना फोरी तो काफी ज़दा तो आप है कितनी इसको इसको मान लगा एंड यह मैं और इसके ज्रहा देनका ऊपर से भी गंड़ केवैटि इसको भी में भिपंटी धिच होपा सबब्र करें इसको। बिदो सब लिए हैं वार मैं अब मुझे लाइज कषड़ा के हैं और फ roles यह जो बेड है ना यह थोड़ी ज्यादा जगा ले रहा है इधर करने का मन तो नहीं है बढ़ा करना पड़ेगा था कि हम लोग रड़ीटर को लगा पाएं तो अभी हम लोग दूबारा से रड़ीटर परचेस करते हैं और यहां पर इसको थोड़ा में इधर करके लगा सकता अब यह मुझे यहां पर दोनों को कनेक करना है यह वाला पॉल टाइट सेकिंड बॉल टाइट ऊपर से यह भी टाइट हो चुक है जो भी है स्क्रीव है पता नहीं क्या है ठीक है तो अभी मेरे को इसे थोड़ा सा यार देखो यह बैड में प्लेस नहीं कर पा रहा हूं ब यहां पर कुछ अलग टाइटर लगा दिया है अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे इस घर में और क्या-क्या साफ करना यहां पर कुछ फ्लोर रह गया वह देखो विट यहां पर मुझे यह लगाना था हाँ अभी ठीक लग रहा है पूरा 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 फ्लोर कुछ टाइल ना मैं बात्रूम के लिए यहां से पर्चेस कर लेता हूं वैसे मेरे को समझ नहीं रहा कि कौन सा कलर बात्रूम में बशक्तिक अजसे मेरे साफसे ना ग्रे कलर काफी जड़ा सही होगा डाक ग्रे पर चलते है इसे मेरे असे ले लीआ हैं अमुझे इसे लगाना है बातरूम अब ही तो लोह की यह है यार यह वैने क्या कर दिया यह पानी से तो कोई दिकत हो गी नी वैसे पर बहुत आजीप कि लोग कोई नहीं बाद में से चेंज करदेंगे अभी एक बड़ी ना में को चेक करना है कि मेरे को कोई मेल आया है या वूइट मेरे को मेल आया हूँ है यानि मिरको किसी और ने भी अपनी घर पर काम करने बूला इसका नाम है कैरोलेनी स्मित क्लीनिंग दे गराज अब हैं लोग आ चुक है उस बंदे की घर पर जिसका हमें गेराज कलियर करना है फड़ा बट से भी में चलता हूं इसके घर के अंदर है अब इसकी काफी जादा बड्या घर बना रहा है इसका किचन देगो वाई है एक दौ मी मस्त लग रहा है इंग चीज इसकी परफेक्ट हो रखी है घर में कोई है कोई भी नहीं है मतलब इसका घर काफी जदा अच्छा है अपने लिए घर बना रहे है चोटा वाला वो भी कुछ ऐसा सही बनाएंगे पर यार अपने पास इतना ज्यादा एरिया नहीं है और हम लोग यहां क्या कर रहे हैं वह में पुलिस के पास व बाहर ही था ना कहीं तो यहां गेट अब यहां पूरा घर इतना अच्छा लग रहा है इसलिए तो उसने साफ करने के लिए बुला है यहां पर काफी ज़्यादा डब्बे बड़े हैं रुक जो सबसे बहले सारे डब्बे हम लोग अटाते हैं वहां टू ट्री फोर कितना सई घर है यार इसका कुछ इसी टाइप का घर हम भी मनाएंगे जो अपने पास देड़ सारे पैसे आजेंगा अभी ज्यादा पैसे नहीं है पालतु के जो टायर वगएर वह सारे में यहां से हटा देता हूं यह बॉक्स भी टायर हटा दिये लेट्स को सब कुछ एक तो भी ट्रैश हमने 97% रिमूव कर दिया है 100% हो गया कुछ ट्रैश रह रहे गया टायर वायर के पीछे कुछ है गंदगी तो है पर ट्रैश अब यह पड़ा डबा सामने टेबल पर वढ़ा हूँ इसलिए ध्यान ही नहीं गया उस पर तो सब कुछ एकदम हो के है अब बार कर दो जा रहा है तो तो तीन बार है यह भी गया यह भी गया यह भी गया यह भी गया फाइनली हो चुक है 94% 94% है अब हमें यह विंडो क्लीन करनी है प्रस एक अलग सा टूल मिला है पर अच्छा मुझे पहले क्लिक करना फिर यह स्टार्ट होगा ठीक है यह काफी ज्याद बढ़िया है इसके में थोड़ी सी जल्दी यल्दी कर देते हैं तो राइट लेफ तर नीचे करे तर यह यह शायद से चोटा सा वैक्प्यूम क्लीनर है या फिर नहीं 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 यह कुछ अलग चीज़ है अब हम लोग इस विंडो को ओपन कर देते हैं तो अपना काम ख पड़ा हो था उसको सबको मोग सही से मैनेज करके रख देते हैं यहां पर इस वाले डबे को मुझा रख देते हैं साइकल गिरी भी थी इसको उठाकर हम लोग खड़े कर देते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से ताकि थोड़ी अच्छी दिखे उन्हें भी पैतर चले ना यह बड़िया कंपनी है अगली बार भी सफाई करने बुलाएं तो मुझे ही बुलाएं अब बारी है गाड़ी को भी मेरे को लग रहा था अंदर बैठ के ले जाएंगे पर आम लोग इसे डारेक्ली उठाके अंदर खड़ी कर सकते हैं यार यह जादा पीछे नहीं जा पा लोग वापिस अपनी घर पर आ चुके हैं अपनी घर की तो विंडोस साफ लग रहे है तो जरुत नहीं हमें इसे साफ करने की घर ना अपना बाहर से काफी ज्यादा गंदा है तो मुझे वहां से चलके भी उसे थोड़ा बहुत साफ करना चाही है उपर से हां मुझे पता खोज है यह मुझे सारी की सारी साफ करनी है यह लग रहा है पर्मनेंटी ऐसे हो गया यह पेंट होगा नीचे की तरफ से काफी ज़्यादा गंदा है यह भी मैंने साफ कर दिया पाइप एक दम मेरे को ओके दिख रही है पर फिर वे एक बार हम लोग ऐसे कर देते हैं वह व कि यहां पर को ऊपर से लेकर नीचे तक उतना साफ कर दिया अब मैं सोच रहो हूँ कि मुझे यहां पर क्या करना चाहिए जैसे कि पॉस्टर से ना मैं सोच रहा हूं कि इसको न हम लोग साइड में ले यह लांप ना काफी जदा दिक्कत दे रहा है क्योंकि बैट थोड़ा सेंटर में आ गया है और यह अटक रहा है तो मैं स्टेवल को में मूव करना पड़ेगा कहीं तो पहले इसको नहीं हम लोग यहां पर रखते हैं रुख जो इसको यहां रखता हूं क्योंकि बैड का देते हैं ताकि अगर हम बैट से उतने तो जमीन पर पैर ना जाए पहले पैर हमारा कार्पिट पर जाए वेट अब ड़न है तो कार्पिट भी मस्ट हो चुका है घर काफी जदा अच्छा दिखने लग गया है अपनी चेयर भी थोड़ी सी गंदी हो रखिया इसको मैंने सा पर नाट के ओकी गाइस तो सब कुछ एकदम ड़न है अब बस मुझे ना इस खर में करनी होगी पेंटिंग ताकि इसकी जो लुक है वो एकदम नहीं वाली हो जाए घर पर पेंट करने के लिए मुझे मार्केट से थोड़ा बहुत पेंट खरीदना पड़ेगा मैं पहले आफिस की लुक नहीं करने के लिए वाइट पेंट बकिट खरीदी थी बड़ प्रॉब्लम यह होगी कि घर पेंट करने से पहले शायद वहां की वाल्स पे भी हमें कोई ने कोई प्रोसस करना होता है मुझे जितना पता था प्लास्टर की जड़त पढ़ती है इसलिए मैंन अलग-अलग जॉब पे पहले अपनी ले टूल अनलोक करने है जैसे देखो पहले हम लोग सफाई करने गया तो अपना क्लीन वाला टूल अलोक हो गया तो शायद ऐसे मैं किसी पेंट के मिशन पर जाना है फिर हमें पेंटिंग का टूल लोग हो क्योंकि हम लोग इस जॉब में नहीं है देरे देरे सीखेंगे उसके बाद यह अपने ओफिस पर काम करेंगे तो यह तो समय नहीं बाद में काम आ जाएगा मैंने यहां तक की जो वुड़िन पैनल है यह भी खरीच देते कि अटलिस्ट घर के बाहर तो काम हो जाए बट वह भी नहीं हो रहा तो सब कुछ एकदम होके हैं पर मैं पता है कि इसको मैंने थोड़ा आगे लगाया था इसको थोड़ा से पीछे करके ना एक एसी लागे यहां पर टांग देते हैं क्योंकि अभी हमें यहीं पर रहना है तो काफी बढ़िया रहेगा आराम से चैन ऑफगे उसा नहीं लग पर रहा है क्योंकि जो जमठा गरऊ है सल्हां के लिएंखे यह यां लगा देते हैं यह कितना सहीं लग रहा है वहाँ यह दुर् Democrats यह टीक यह बट अभी यह बै शाम यह तो ठीक यह आप अभी यह लगाने का फायदा नहीं है क्यूंकि हमें च Après dubai पीतु करने हैं, कहीं ऐसा नहों कि फिर एर कंडिशनर की फीछे पेंटी नहों या फिर उसकी चक्कर में एर कंडिशनर उतारना पड़े, तो हाँ, अपना प्लोट मतलब अपना चोटा सा उफिस है रहने लाइक तो हो चुका है, बस यहाँ पर फड़ा फैन वागरा नहीं तो थोड़ी सी गर्मी लगेगी काफी जादा अच्छा लगने लग गया अंदर से तो चलो गाइस आज किस वीडियो में इतने ही अगर आपको यह वाली वीडियो ची लगी हो तो फड़ा फड़ से वीडियो को जाकी लाइक कर देना और हां मुझ जादा क्लोज हैं 20 मिलियन सब्सक्राबर्स के तो को कि गाइस आज किस वीडियो में इतने ही मिलते हैं अगरी वीडियो में गुड़ बाइ ियो में अगरिएि को हैं येगं इतने ही वीडियो में बाइब स सब्सक्राइब अर्ण dusie